चाणक के I.S. Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे लॉंच वेहिकल मार्ग 3 की जो की भारत का पहला कमर्शल मिशन है। भारतिय अंत्रिक्ष अनुसंधान संग्धन ने आंद्र प्रदेश के सतीश धवन अंत्रिक्ष केंद्र से सफलता पूर्वक पहला कमर्शल मिशन लॉंच किया है। इसे लॉंच वेहिकल मार्ग 3 M2 से लॉंच किया गया है। इस मिशन के तहत 36 सेटलाइट को उनकी और्बिट में भेजा गया है। इस मिशन के तहत One Wave Limited के सेटलाइट भेजे गए हैं। ये सेटलाइट One Wave Limited कमपनी के हैं जो की एक UK आधारित स्पेस कमपनी है। जो इसरो की वानिजिक शाखा New Space India Limited का एक ग्राहक है। भारती Enterprises One Wave में एक महत्तपु निवेशक भी है। One Wave Limited के 36 सेटलाइट को इस मिशन के तहत स्पेस में भेजा गया है। One Wave 588 सेटलाइट का एक Low Earth Orbit तारा मंदल स्थापित कर रहा है। इस पूरे मिशन के विशेशताओं के अगर बात करें। तो LVM3 ISRO का पहला वानिजिक मिशन था जो 36 सेटलाइट को लेकर गया है। यह हैं एक Multi Satellite मिशन था। इसकी मदद से Low Earth Orbit में यह हैं पहला प्रक्षेपन था। यह 6 टन पे लोड वाला पहला NSIL रॉकेट मिशन है। साथ यह वन वेव के साथ पहला मिशन भी है। लॉच वेहिकल Mark 3 की शक्ति की अगर हम बात करें। तो Mark 3 M2 ISRO का अब तक का सबसे ताकतवर रॉकेट लॉच वेकल है। यह 3 चरणों वाला प्रक्षेपन यान है। यह रॉकेट 6 टन का भार लेकर स्पेस में गया है। इसके पहले दो चरण में ठोस प्रनौदक स्ट्रैप उन लगे होते हैं। इसके आखरी फेज में L110 liquid fuel होता है, C25 cryogenic phase इसका main phase होता है। इस रॉख आगे आने वाले समय में इस रॉकेट की मदद से और भी mission launch करेगा। जिससे इस रॉख को वित्तिय लाब भी होगा। वन वेब की योजना क्या है इसके बारे में अगर बात करें। तो वन वेब low earth orbit में तारा मंदल स्थापित कर रहा है। इन उपग्रहों को 49-49 की संख्या में 12 रिंगों में orbit planes में स्थापित किया जा रहा है। यह और्बिटल planes प्रत्वी से 1200 किलोमेटर उपर हैं। प्रतेक उपग्रह, प्रतेक 109 मिनिट में प्रत्वी का एक पूर्ण चक्कर पुरा करता है। इन सेटिलाइट्स की पूरी संख्या 588 है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर complete होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए विशय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को like, share और subscribe करना ना भूलें। Thank you so much! Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.